ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये अध्याय सांख्यिकी, जो अध्याय क्लास टेंथ की सांख्यिकी है ना, स्टैटिक्स, उसका क्वेश्चन है ये। तो देखो क्वेश्चन क्या है, x comma x plus three comma x plus six comma x plus नौ तथा एक्स प्लस बारह का समांतर माध्य है। तो अपनों को समांतर माध्य, माध्य और समांतर माध्य एक ही बात होती है ना, ध्यान रखना। तो देखो माध्य का सूत्र होता है अपना, माध्य हो गया, औसत हो गया, इनका सूत्र क्या होता है, राशियों, राशियां बोल सकते हैं आप, राशियों या फिर आंकड़ों, आंकड़ों का योग, राशियों का योग या फिर आप बोल सकते हो आंकड़ों का योग बटे राशियों, राशियों की संख्या या आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों की संख्या, ठीक है। तो माध्य या औसत क्या होता है, राशियों का योग या फिर आंकड़ों का योग बटे राशियों की संख्या या फिर आंकड़ों की संख्या, ठीक है। तो ये अपनों को राशियां दी गई है, यही इनको आंकड़े बोलते हैं। तो इनका योग कर देते हैं, तो समांतर माध्य बराबर हो जाएगा अपना इनका योग, तो x प्लस एक्स प्लस तीन plus x plus six plus x plus नौ प्लस एक्स प्लस बारह, ठीक है। इन सभी का योग कर दिया मैंने, सभी को क्या कर दिया, जोड़ दिया। अब देखो कितनी संख्या है ये, एक दो तीन चार पाँच, तो किसका भाग दे दूंगा मैं, पाँच का, ठीक है। अब देखो x x x x x कितने हो गए ये, एक दो तीन चार पाँच, तो ये हो गए पाँच एक्स प्लस, देखो तीन और छः कितने हो जाएंगे, नौ, नौ और नौ अट्ठारह, अट्ठारह और बारह कितने हो जाएंगे, तीस, अट्ठारह और बारह तीस। देखो ये अट्ठारह और ये बारह, आठ और दस, दस की जीरो, आठ और दो जोड़ेंगे तो दस, दस की जीरो हासिल का एक, एक एक एक, तो कितने हो जाएंगे तीन, तो तीस, ऐसे तीस आए बटे पाँच। अब देखो पाँच एक्स में भी पाँच का भाग दे दो, तीस में भी पाँच का भाग दे दो, तो पाँच एक्स बटे पाँच प्लस तीस बटे पाँच, ठीक है। अब देखो बराबर पाँच, ये पाँच से पाँच कट जाएगा तो यहाँ तो बचा एक्स प्लस पाँच एकम पाँच, पाँच छंग तीस, छः बार तो छः, तो एक्स प्लस छः इसका राइट आंसर आ जाएगा, एक्स प्लस छः है ना, एक्स प्लस छः।
देखो मैंने पाँच में पाँच का भाग दे दिया, पाँच एक्स में तो यहाँ तो बच गया एक्स और तीस में पाँच का भाग दूंगा तो छः, तो ये तो एक्स प्लस छः, तो इसका राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A, option number A right answer हो जाएगा इसका। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आ गया ना तो ये कंफ्यूज कर सकता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्लास टेंथ का, ये एक नंबर में पूछा जा सकता है, ये दो नंबर में पूछा जा सकता है। अच्छा क्वेश्चन है, यदि ऑप्शन नहीं दिए तो ये दो नंबर का बन जाएगा, यदि ऑप्शन दिए तो एक नंबर का बन जाएगा। ठीक है, तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन को अच्छी तरीके से करते रहना डेली। ठीक है।